नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका study for civil services में। वीडियो को पूरा देखिए, कोई भी आपका फीडबैक है, कोई सजेशन है, तुरंत वीडियो में कमेंट करके जरूर बताइए। अच्छा लगे तो वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा। study for civil services का कोई भी पेड ग्रुप अगर आपको ज्वाइन करना है तो सिर्फ eight five six four double eight zero five zero nine six nine six zero six zero eight nine seven five two three eight six four four five five यही नंबर है हमारे सिर्फ, जहां पे कॉल या WHATSAPP कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पे हमारा पेज जरूर फॉलो कर लीजिएगा, study for civil dot services है। ट्विटर पे हमको जरूर फॉलो कर लीजिएगा, at the rate study for civils है।
नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है study for exams में। दोस्तों, इस वीडियो हम लोग UPPSC aps के हिंदी सिलेबस में जो अनेक शब्दों के लिए एक शब्द दिया गया है उसके लिए हम लोग कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट अनेक शब्दों के लिए एक शब्द का हम लोग क्विक रिवीजन करेंगे और यह आपके UPPSC RO ARO में भी काम आने वाला है। वीडियो शुरू करने से पहले आपको बताना चाहता हूँ, UPPSC RO ARO BO UPPSC prelim सहित कई पेड ग्रुप चल रहे हैं हमारे। अगर आप इन पेड ग्रुप जुड़ना चाहते हैं तो ये हमारे दिए गए नंबर है, इस पर कॉल या WHATSAPP करके जो है जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। तो आइए हम वीडियो शुरू करते हैं। गुरु के समीप या साथ रहने वाले विद्यार्थी के लिए एक शब्द जो प्रयोग होता है वह अंतेवासी होता है। वर्षा का आधिक्य होना अर्थात वर्षा अधिक हो उसके लिए शब्द प्रयोग होता है वह अतिवृष्टि होती है। जहाँ पर वर्षा एकदम ना हो उसके लिए जो है अनावृष्ट शब्द का प्रयोग किया जाता है। आवश्यकता से अधिक धन न चाहना उसके लिए शब्द अपरिग्रह, अप-, अपरिग्रह होता है। आप लोग जैन धर्म में जो पांच महाव्रत हैं उनमें एक अपरिग्रह भी एक है, आवश्यकता से अधिक धन ना चाहना। जिसका शत्रु पैदा ही ना हुआ उसके लिए शब्द प्रयोग अजात शत्रु होता है। अपने भरोसे काम करने वाले को स्वावलंबी कहा जाता है। जिसे त्यागा ना जा सके उसके लिए शब्द जो प्रयोग होता है वह अपरिहार्य होता है। पल भर में समाप्त हो जाने वाला क्षणभंगुर कहलाता है। गंगा से उत्पन्न या संबंधित गांगेय कहलाता है। जैसे भीष्म को जो है गांगेय भी कहा गया है, गंगा जी से उत्पन्न हुए हैं। विरोधी का पक्ष लेने वाले एक शब्द जो प्रयोग होता है वो प्रतिपक्षी होता है। अपने ऊपर लगाए गए अभियोग का उत्तर देने वाला प्रतिवादी कहलाता है। जो आंखों के सामने हो उसे प्रत्यक्ष कहा जाता है। संध्या काल जब गायें चरकर लौटती हैं वह जो समय होता है उसे गोधूलि कहा जाता है। अपने देश छोड़ दूसरे देश में रहने वाले शब्द जो प्रयोग होता है वह प्रवासी होता है। देखने में प्रिय लगे जो उसे प्रियदर्शी कहा जाता है। तमाम विषयों का जानकार हो जो उसे बहुज्ञ कहा जाता है। क्रमबद्ध इतिहास के पूर्व काल का जो समय होता है उसे प्रागैतिहासिक काल जो है कहा जाता है। चक्र सुदर्शन हाथ में है जिसके उसे चक्रपाणि कहा जाता है। गोद लिया हुआ पुत्र को दत्तक कहा जाता है। तमाम भाषाओं का जानकार है जो उसे बहुभाषाविद कहा जाता है।
भूत, वर्तमान, भविष्य का ज्ञाता को त्रिकालदर्शी कहा जाता है। जिसके पेट में माँ ने रस्सी बाँध दी हो उसे दामोदर कहा जाता है। और भगवान कृष्ण के भी जो है पेट पर रस्सी बांधी गई थी, इसलिए जो है उन्हें भी दामोदर कहा गया है। मन के अध्ययन का शास्त्र मनोविज्ञान कहलाता है। पति पत्नी का जोड़ा दंपति कहलाता है। बाजार में मुद्रा का चलन अधिक हो जाना मुद्रास्फीति कहलाती है। चार पैर होते हैं जिसके, उसे चतुष्पद कहा जाता है। गुटबाजी से अलग रहने वाला कि एक शब्द जो प्रयोग होता है वह तटस्थ होता है। अधिक समय तक जीने की इच्छा जिजीविषा कहलाती है। मरने की कामना को मुमूर्षा कहा जाता है। कम या नापा तुला व्यय करने वाले के लिए शब्द जो प्रयोग होता है वह मितव्ययी होता है। दूर तक की बातें सोच लेने वाले एक शब्द जो प्रयोग होता है वो दूरदर्शी होता है। धर्म में आस्था व विश्वास न रखने वाला जो होता है उसे नास्तिक कहा जाता है और जो भगवान में विश्वास करता है उसे आस्तिक कहा जाता है। नष्ट हो जाने वाला या वाले के लिए शब्द जो प्रयोग होता है वह नश्वर होता है। धार्मिक आचरण करने वाले के लिए शब्द जो प्रयोग होता है वो धर्मात्मा होता है। जो पूजा या श्रद्धा के योग्य हो उसे पूज्य कहा जाता है। पति द्वारा छोड़ दी गई स्त्री के लिए शब्द जो प्रयोग होता है वह परित्यक्ता कहलाती है। रात्रि में भ्रमण जो करता है उसे निशाचर कहा जाता है। चोर का यह पर्यायवाची भी है निशाचर। युद्ध करने की इच्छा के लिए शब्द जो प्रयोग होता है वह युत्सा होता है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट आपकी परीक्षा के लिए, यह कई बार पूछा भी गया है। युद्ध करने की इच्छा के लिए शब्द जो प्रयोग होता है वह युत्सा होता है। राज्य पत्र द्वारा जो सूचित किया गया हो उसे राजपत्रित कहते हैं। कुछ लाभ प्राप्त करने की इच्छा के लिए शब्द प्रयोग होता है वो लिप्सा होता है। संसार या सांसारिक विषयों से संबद्ध हो उसे सांसारिक कहा जाता है। सभी को समान भाव से देखने वाले को समदर्शी कहा जाता है। संसार से संबंधित के लिए शब्द लौकिक का प्रयोग किया जाता है। जिसका पति जीवित हो ऐसी स्त्री को सधवा कहा जाता है। दो भिन्न भिन्न तत्वों के मेल से उत्पन्न को संकर कहा जाता है। जनता के लिए जनता द्वारा निश्चित शासन प्रणाली को लोकतंत्र कहा जाता है। कानून बनाने के लिए प्रस्तुत प्रस्ताव या मसौदा को विधेयक कहा जाता है। चूड़ा अर्थात बालों में चंद्रमा है जिसके उसके लिए सब प्रयोग होता है वो चंद्रचूर्ण होता है और यह जो है भगवान शंकर का भी पर्यायवाची है चंद्रचूर्ण। छुटकारा दिलाने वाले को त्राता कहा जाता है। आध्यात्मिक ज्ञान रखने वाले के लिए सब प्रयोग होता है वो तत्वज्ञ होता है। जो आंखों से संबंधित हो उसे चाक्षुष कहा जाता है। किसी तत्व को जानने या विजित करने की चाह को जिज्ञासा कहा जाता है। इंद्रियों पर विजय पा लेने वाले के शब्द जो प्रयोग होता है वो जितेंद्रिय होता है। जिसे दूसरों से छिपाया जाए उसे गोपनीय कहा जाता है। जिसके बारे में जानना आवश्यक हो उसे ज्ञेय कहा जाता है। जिस पर तारीख लिख दी गई हो उसे दिनांकित कहा जाता है। जिसकी बाहें लंबी हो उसे दीर्घ बाहु कहा जाता है। क्षमा किए जाने योग्य को क्षम्य कहा जाता है। अपना उद्देश्य पूर्ण होने तक संतुष्टि के लिए शब्द प्रयोग होता है, वह कृतार्थ होता है। साधारण जन में प्रचलित चली आ रही बात को किंवदंती कहा जाता है। जिसका कोई भाग टूट गया हो उसे खंडित कहा जाता है। ऊपरी दिखावा जिसमें आत्मीयता ना हो उसे जो है उपचार कहा जाता है। करणी अकरणी का निश्चय ना कर पाने वाले एक शब्द जो प्रयोग होता है वह किंग कर्तव्य विमूढ़ कहा जाता है। उपनिवेश से संबंध हो जिसका उसे औपनिवेशिक कहा जाता है। उपन्यास से संबंध हो जिसका उसे औपन्यासिक कहा जाता है। इस लोक से संबंधित के लिए शब्द जो प्रयोग होता है वो आपका ऐहिक होता है। ऐहिक। विवाहित पत्नी से उत्पन्न पुत्र को औरस कहा जाता है और औरस का जो विलोम होता है वो जारज होता है। तीक्ष्ण बुद्धि वाले के लिए शब्द प्रयोग होता है कुशाग्र बुद्धि होता है। सीमित ज्ञान रखने वाले के लिए शब्द जो प्रयोग होता है वो कूपमंडूक होता है। जिसके पास सीमित ज्ञान हो उसे लोग कूपमंडूक भी कहते हैं। पद और वय में औरों से छोटा हो उसका शब्द प्रयोग होता है वो कनिष्क होता है। हाथ ही भोजन का पात्र है जिसका उसे कर पात्री कहा जाता है। ऊपर की ओर उछाला गया ऊर्ध्वगामी उसे कहा जाता है। जो अपनी इच्छा पर निर्भर हो उसे ऐच्छिक कहा जाता है। और ऐच्छिक का जो विलोम होता है वह अनिवार्य होता है। जो इतिहास से संबंध रखे उसे ऐतिहासिक कहा जाता है। हाथ में नरमुंड लेकर चलने वाला तांत्रिक को कापालिक कहा जाता है। कापालिक जो है वो हाथ में नरमुंड लेकर चलने वाला तांत्रिक होता है। अनुपजाई भूमि को ऊसर कहा जाता है। घटनाओं का क्रम से व्यवहार के लिए शब्द जो प्रयोग होता है वह इतिवृत्ति होता है। सूर्य जिस पर्वत के पीछे से निकलता है उसे उदयाचल कहा जाता है। पर्वत के पास की भूमि को जो है उपत्यका कहा जाता है। यह कई बार परीक्षा में पूछा गया है, यह भी काफ़ी इंपॉर्टेंट आपकी। प्रत्येक तीसरे माह होने वाले के लिए सब जो है वो त्रैमासिक त्रैमासिक होता है। दंड देने योग के लिए सब जो प्रयोग होता है वह दंडनीय होता है। महीने के दोनों पक्षों की दसवीं तिथि दसवीं कहलाती है। चौथा युग यह कलह का युग के लिए शब्द प्रयोग होता है आपका कलयुग, जो वर्तमान में चल चला चल रहा है यह आपका कलयुग है। दस मुख है जिसके उसे दशानन कहा जाता है। ऊपर निकलने वाले सांस को उच्छ्वास कहा जाता है। ऊपर की ओर उछाला गया तो उसके लिए सब प्रयोग होता है आपका उत्क्षिप्त होता है। किए गए उपकार को भूल जाने वाले ये सब प्रयोग होता है आपका कृतज्ञ होता है। यह कई बार परीक्षाओं में पूछा गया है। किए गए उपकार को मानने वाले ये सब प्रयोग होता है आपका कृतज्ञ होता है। कृतज्ञ जो है उपकार को मानने वाला, और जो उपकार को ना माने भूल जाए उसके सब प्रयोग होता है आपका कृतज्ञ होता है। जो स्वाभाविक ढंग से उत्पन्न ना हो उसे कृत्रिम कहा जाता है, और कृत्रिम का जो विलोम होता है वह प्राकृतिक होता है।
सुंदर बड़े बालों वाली स्त्री के शब्द जो प्रयोग होता है वो केसनी होता है। जिसके पास कुछ ना हो उसे अकिंचन कहा जाता है। दोनों मास के दोनों पक्षों की ग्यारहवीं तिथि को जो है एकादशी कहा जाता है। जिसके पास ना पहुंचा जा सके उसे अगम्य कहा जाता है। जो स्त्री कविता लिखे उसे कवयित्री कहा जाता है। यह कवि का विलोम है, कवयित्री। यह आपके शुद्ध वर्तनी में भी इस प्रकार से लिखने को आता है। इंद्रियों को जीत लेने वाले शब्द जो प्रयोग होता है वह इंद्रियजीत कहा जाता है। अपनी इच्छा से काम करने वाले को इच्छाचारी कहा जाता है। सूर्योदय से पूर्व का समय उसे काल होता है। जन्म से अंधा व्यक्ति को जन्मांध कहा जाता है। अपने क्रम में आया हुआ क्रमागत कहलाता है। तत्काल काव्य रचना करने वाला आशु कवि होता है। जैसे आप लोग aps तैयारी कर रहे हैं तो उसे आप लोगों को जो है, जैसे तत्काल लिखने वाले को जो है आशु लिपि जो स्टेनोग्राफर होते हैं वह आशुलिपि होते हैं। आशु मतलब जल्दी, कवि का मतलब काव्य करने वाला। उसी प्रकार से जो जल्दी लिखने वाले को आशुलिपि कहा जाता है। आशुलिपिक वही आपका। पृथ्वी की छाया पड़ने से चंद्रमा का ढक जाना चंद्रग्रहण कहलाता है। गायों के रहने का स्थान गौशाला होता है, गौशाला होता है। आप लोग वीडियो दो से तीन बार देख लीजिएगा, आपको सारे जो शब्द हैं आपको याद हो जाएंगे। आपको परीक्षा में लिखना नहीं है, सिर्फ आपको सही ऑप्शन की पहचान करनी है। तो सिर्फ आप लोग दो से तीन बार वीडियो देख लीजिएगा, वीडियो तेज करके, और आपके परीक्षा में जो सिर्फ आपको पहचानना ही है, तो आप लोग परीक्षा में आसानी से पहचान सकेंगे सही आंसर। चंद्र है जिस, चंद्र सिर पर है जिसके, उसे चंद्रशेखर कहा जाता है। और यह भी जो है भगवान शंकर का पर्यायवाची है। इंद्र को जीत लेने वाले को इंद्रजीत कहा जाता है और इंद्र को जो है मेघनाद ने भी जीता है। इंद्रियों को वश में करने वाला इंद्रिय निग्रह कहलाता है। इंद्रिय द्वारा जाना जा सके उसे गोचर कहा जाता है। बढ़ा चढ़ाकर कही गई बात अतिशयोक्त कहलाती है। अच्छे कुल में उत्पन्न के लिए शब्द जो प्रयोग होता है आपका कुलीन होता है। जो इस लोक में संभव ना हो अलौकिक होता है। जो मारे जाने योग्य ना हो वह अवध्य कहलाता है। जो अवश्य घटने वाला हो वह अवश्यंभावी होता है। जिसका मन किसी और बात में लगा हो अन्य मनस्क कहलाता है। जिसकी उपमा ना दी जा सके उसे अनुपमेय कहा जाता है। जिसे वाणी द्वारा ना कहा जा सके अनिर्वचनीय होता है। किसी अल्पवयस्क की देखरेख करने वाला या वाली को अभिभावक कहा जाता है। अतिथि की सेवा करने वाला आतिथेयी होता है। यह भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आतिथेयी। अतिथि की सेवा करने वाला आतिथेयी होता है। जो किसी वंश में निरंतर चलता आया हो उसे आनुवांशिक कहलाता है। देव तथा प्रकृति प्रदत्त दंड को आधिदैविक कहा जाता है। अपने को मानने वाला आत्मघाती कहलाता है। जिसकी तुलना ना हो सके अतुलनीय कहलाता है। जो कहा ना जा सके अकथनीय होता है। दूसरे देश से वस्तु को मांगना आयात कहलाता है। और अपने देश से किसी देश को बाहर भेजना जो है वो आपका निर्यात होता है। आयात का जो विलोम होता है वो आपका निर्यात होता है। देश के भीतर का उसे अंतर्देशी कहा जाता है। जो स्त्री सूर्य न देखे अर्थात पर्दे में रहे उसे आसूर्यपंस्या कहलाती है। यह भी कई बार परीक्षा में पूछा गया है। आसूर्यपंस्या अहंकार में स्वयं को महान मानना अहम मान्यता कहलाती है। आकाश को छूने वाला गगनचुंबी कहा जाता है। जिसे प्रमाण द्वारा सिद्ध ना किया सके उसके लिए सब प्रयोग होता है आपका अप्रमेय होता है। जिसे आकाश से आने वाली वाणी समझ जाए उसे आकाशवाणी कहा जाता है। जिस पर अभियोग लगा हो उसे अभियुक्त कहा जाता है। जो पहले घटित ना हुआ हो वह आपका अभूतपूर्व कहलाता है। जो कभी नहीं मरे वह अमर होता है। जो अंतिम निचले वर्ण में जन्म ले वह अंत्यज होता है। यह भी कई बार परीक्षा में पूछा गया है। जिसकी पूर्व से आशा ना हो अप्रत्याशित कहलाता है। जिसका पति परदेश से लौटा हो आगत पतिका कहलाता है। कनिष्ठिका और मध्यमा के बीच की अंगुली के लिए सब जो प्रयोग होता है वह आपका अनामिका होता है। यह भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जिसका टुकड़ा ना हो सके वह अखंड होता है। अंडे से जन्म लेने वाले को अंडज, जो पक्षी होते हैं वह अंडे से ही जन्म लेते हैं तो उन्हें जो है अंडज कहलाते हैं। आदि से अंत तक आद्योपांत कहलाता है। दूसरों के लिए अपने सुख का त्याग करने वाले को आत्मोत्सर्ग कहलाता है। मन में होने वाला स्वाभाविक ज्ञान को अंतर्ज्ञान कहते हैं। मन में अपने आप से उत्पन्न होने वाली प्रेरणा अंतः प्रेरणा कहलाती है। जिसमें कांटों या विघ्न बाधा ना हो वह अकंटक कहलाता है। वह जो करने या होने वाली बात को पहले ही सोचे वह अग्रसूची कहलाता है। जिसे मारना उचित ना हो वह अवध्य होता है। जो नया न हो अनूतन होता है। किसी और स्थान पर के लिए एक शब्द प्रयोग होता है वह आपका अन्यत्र होता है। जो हिसाब किताब की जांच करते हों वह अंकेक्षक कहलाता है। जो थके नहीं लगातार चलने वाले के लिए शब्द जो प्रयोग होता है वह अथक होता है। किसी शुभ कार्य को विधि विधान और श्रद्धापूर्वक करना अनुष्ठान कहलाता है। वह स्त्री जिसका पर दूसरे दूसरा विवाह कर ले उसे अधूरा कहा जाता है। जिसका कोई दूसरा उपाय ना हो वह अन्योपाय कहलाता है, अनन्योपाय कहलाता है। जिसका आदर ना किया गया हो अनादृत कहलाता है। किसी मत या प्रस्ताव को समर्थन करने की क्रिया अनुमोदन कहलाती है। नीचे की ओर लाना या खींचना अपकर्ष कहलाता है। किसी वस्तु को प्राप्त करने की तीव्र इच्छा अभीप्सा होती है। परंपरा से चली हुई बात उक्ति या कथा को अनुसृत कहा जाता है। जिसका उच्चारण ना किया गया हो उसे अनुच्चरित कहला कहा जाता है। वास्तविक मूल्य से अधिक लिया जाने वाला शुल्क अधिशुल्क कहलाता है। जिसका अनुभव किया गया हो उसे अनुभूत कहा जाता है। जो देखने योग्य ना हो अदर्शनीय होता है। जो दबाया ना सके उसे अदम्य कहा जाता है। सीमा का अनुचित उल्लंघन करने वाला अतिक्रमण कहलाता है।
नीचे की ओर मुख किए क्यों नीचे की ओर मुख किए हो उसे अधोमुख कहा जाता है। जिस पर आग्रह, जिस पर अनुग्रह किया गया हो, अनुग्रहित कहलाता है। जो किसी वस्तु या व्यक्ति के प्रति आसक्त हो, वह अनुरक्त कहलाता है। जिसकी सारी कामनाएँ पूर्ण हो गई हो, उसे आप्त काम कहा जाता है। जो बिल्कुल खुला हो, उसके लिए शब्द प्रयोग होता है, अनावृत होता है। जिससे अधिक बकवास करना ना आता हो, उसके लिए शब्द प्रयोग होता है, वह अप्रगल्भ होता है। गोद में सोने वाली स्त्री के लिए शब्द प्रयोग होता है, वह अंकसाइनी होता है और गोद में सोने वाला पुरुष को अंकसाई कहा जाता है। अंक का मतलब ही गोद होता है। बिना पलक गिराए के लिए एक शब्द प्रयोग होता है, वह अनिमेष होता है। विकृत शब्द या बिगड़ा हुआ शब्द के लिए शब्द प्रयोग होता है, वह अपभ्रंश होता है। जिस वस्त्र को पहना नहीं गया हो, उसके लिए शब्द प्रयोग जो है अप्रहत होता है। अप्रहत जो है, जिस वस्त्र को पहना नहीं गया हो। अपने को धोखा देना आत्मवंचना कहलाता है। इंद्र का सफ़ेद हाथी को ऐरावत कहा जाता है। अत्याचार करने वाले शब्द प्रयोग जो है, वह आतताई होता है। किसी मत का सर्वप्रथम प्रवर्तन करने वाले को आदि प्रवर्तक कहा जाता है। वह स्त्री जिसका पति परदेश से आने वाला हो, उसके लिए शब्द प्रयोग होता है, वह आगमस्य पति का होता है। यह काफ़ी इंपॉर्टेंट आपकी परीक्षा के लिए है। यह भी कई बार परीक्षाओं में पूछा गया है। वह स्त्री जिसका पति परदेश से आने वाला हो, आगमस्य पति का होता है। अतिथि की सेवा करने को आतिथेय कहा जाता है, यह पहले बचाया चुका है। जड़ से चोटी तक के लिए आमूल चूल एक वाक्य होता है। आमूल चूल परिवर्तन मतलब होता है जड़ से चोटी तक जो परिवर्तन होता है उसे आमूल चूल कहा जाता है। जिससे विश्वास या दिलासा दिलाया गया हो उसके लिए शब्द प्रयोग होता है वह आपका आश्वस्त होता है। आश्रय देने वाले के लिए शब्द जो है वह आश्रयदाता होता है। आकाश में गमन करने वाले के लिए शब्द प्रयोग होता है वह आकाशगामी होता है। सिर से पैर तक को जो है आपाद मस्तक कहते हैं। जो भविष्य के प्रति आशावान हो उसे आशावादी कहा जाता है। खाने से बचा हुआ जूठा भोजन को उच्छिष्ट कहा जाता है। जो छाती के बल चलता हो उसे उरग कहा जाता है। जैसे सांप वगैरह जो है वो छाती के बल चलते हैं, वह उरग हैं। बहुत आगे बढ़ जाने की आकांक्षा को उच्चाकांक्षा कहते हैं। जिस पर उपकार किया गया हो उसे उपकृत कहा जाता है। ऊँचे स्वर से उच्चारण किया हुआ उद्धोच्चारित कहते हैं। निरंतर ऊँचे उठने की इच्छा को उदीसा कहा जाता है। जिसका जन्म गर्मी में हुआ हो उसे उष्मज कहा जाता है। जिसका चित्त एक विषय में लगा हुआ हो उसे एकाग्रचित कहा जाता है। जो कल्पना से परे हो उसे कल्पनातीत कहते हैं। जिस स्त्री की शादी ना हो उसे कुमारी कहा जाता है। जिस पुरुष का ब्याह ना हुआ हो उसे कुमार या कुमारा कहा जाता है। दुराचारणी स्त्री को कुल्टा कहा जाता है। भय, भूख, प्यास से घबराए हुए को अधीर कहा जाता है। कारागार से संबंध रखने वाले को कारागारिक कहा जाता है। एक ही आदमी का अधिकार को जो है एकाधिकार कहा जाता है। जहाँ कोई दूसरा ना हो वह जो स्थान होता है वह एकांत होता है। उपचार या ऊपरी दिखावे के रूप में होने वाले को औपचारिक कहा जाता है। जिसका उपनिषद संबंध हो उसे औपनिषदिक कहा जाता है। जिस पर उपकार किया गया हो उसे उपकृत कहा जाता है। जल स्थल दोनों जगह रहने वाले प्राणी को उभयचर कहा जाता है। जिसने ऋण चुका दिया हो उसके लिए शब्द प्रयोग होता है वो आपका उऋण होता है। जिसका उल्लेख किया गया हो उसके लिए शब्द जो प्रयोग होता है वो आपका उल्लेखित होता है। जो धरती फोड़ कर जमता है उसे उद्भिज कहा जाता है। उपकार करने वालों को उपकारी कहा जाता है। जो भूमि उपजाऊ हो उसके लिए जो एक शब्द प्रयोग होता है वो आपका उर्वरा होता है। सूर्योदय के पहले का समय उषा काल होता है। उपहास के योग को शब्द जो प्रयोग होता है वो आपका उपहासपद होता है। उपहास के योग्य उपहासपद होता है। इंद्रियों पर किया जाने वाला वश इंद्रिया निग्रह कहलाता है। किसी चीज या बात की इच्छा करने वाले को इच्छुक कहा जाता है। पूरब और उत्तर की दिशा के बीच की दिशा को जो है ईशान कोण कहा जाता है। जीवन के एक अंश को लेकर लिखा गया प्रबंध काव्य को खंड काव्य कहा जाता है। दस साल की कुमारी को कन्या कहा जाता है। दस से पंद्रह वर्ष की लड़की को किशोरी कहा जाता है। छोटों की सहायता करने वाली, छोटों की सहायता करना जो है यह कृपा कहलाती है। दूसरे को दुख देखकर हृदय भर आना यह आपकी करुणा है। कुसंगति में पड़कर चरित्र पर दोष लगना कलंक कहलाता है। किसी विशेष वस्तु की सामान्य इच्छा को कामना कहते हैं। मन के अप्रिय भावों का सूचक क्लेश कहलाता है। धन के देवता को कुबेर कहा जाता है। वह नायिका जो कृष्ण पक्ष में अपने प्रेमी से मिलने जाती है उसे कृष्णाभिसारिका कहलाती है। यह भी कई बार परीक्षाओं में पूछा गया है। कार्य में संलग्न रहने वाले के लिए शब्द प्रयोग होता है आपका कर्मठ होता है। जो अच्छे चाल चलन का ना हो उसे कुचाली कहा जाता है। जैसे तैसे समय काटने को काल यापन कहा जाता है। जिसकी ग्रीवा शंख की तरह हो उसे कातग्रीवा कहा जाता है। सिक्के ढालने का कारखाना टकसाल कहलाता है। जो तर्क योग्य हो उसे तार्किक कहा जाता है। जो तीनों कालों को जानने वाला हो उसे त्रिकालज्ञ कहा जाता है। आप लोग वीडियो दो से तीन बार देखिएगा और आप लोग देखेंगे कि मैक्सिमम प्रश्न आपको इसी वीडियो के माध्यम से देखने को मिलेंगे। वीडियो आप वीडियो को पूरा देखने धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।